Namaskar दोस्तों, मैं Rajesh Bhargava स्वागत करता हूं आप सभी का एक बार फिर से आपके अपने educational channel Entranciology पर। दोस्तों, जैसा कि आप स्क्रीन पर देख रहे हैं, हमारे जो इस वीडियो का टॉपिक है वो है addition and subtraction of like fractions. तो चलिए शुरू करते हैं हमारे इस टॉपिक को। और इस वीडियो को मैं शुरू करने से पहले एक बार फिर से आपको बताना चाहूँगा कि अगर आपने अभी तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से सब्सक्राइब का बटन दबा दीजिए और साथ ही साथ bell icon को भी प्रेस कर दीजिए ताकि हमारे आने वाले वीडियोस का जो नोटिफिकेशन है वो आपको मिल सके और आप उनका लाभ उठा सके। फ्री स्टडी मटेरियल के लिए आप हमारी website Entranciology.com पर भी विजिट कर सकते हैं। आप हमसे हमारे सोशल मीडिया पेजेस के थ्रू भी जुड़ सकते हैं जिनका लिंक जो है वो स्क्रीन पर दिया हुआ है। तो चलिए शुरू करते हैं हमारा ये topic addition and subtraction of like fractions. तो दोस्तों, रिसेंटली मैंने अभी जो है Fractions के ऊपर एक वीडियो चैनल पे अपलोड की है, उसको आप वीडियो सेक्शन में जाके जो है देख सकते हैं Fractions के। और उसी के एक सेक्शन से रिलेटेड ये जो वीडियो है वो है वो है like fractions, ठीक है। तो like fractions उस वीडियो में मैं आपको शॉर्ट में मतलब शॉर्ट में बताना चाहूँ कि like fractions वो Fractions होते हैं जिनके जो डिनोमिनेटर्स होते हैं वो सेम होते हैं, ठीक है। लाइक फ्रैक इन सब इन सब Fractions में आप देख रहे हैं कि जितने भी जो डिनोमिनेटर्स हैं वो सारे जो है वो थ्री है और सारे सेम है, ठीक है। तो ऐसे Fractions जो होते हैं वो like fractions होते हैं। तो चलिए देखते हैं कि जो like fractions होते हैं उनको ऐड कैसे किया जाता है। दोस्तों सपोज कीजिए हमारा क्वेश्चन नंबर वन है, हम इसको यहाँ पे डिस्कस करते हैं, one upon three plus seven upon three. तो यहाँ पे दोनों लाइक फ्रैक्शन है, इनको हमें ऐड करना है। तो लाइक फ्रैक्शन में जो हमारा डिनोमिनेटर होता है वो सेम होता है, ठीक है, जितने भी Fractions हमें दिए हुए होते हैं सबका। और यहाँ पे हम देख रहे हैं कि जो डिनोमिनेटर है वो थ्री है, राइट। तो थ्री का एलसीएम तो हमेशा थ्री ही होगा, ठीक है। तो यहाँ पे अब हम जो है इक्वल टू का निशान लगा के और यहाँ पे थ्री डिनोमिनेटर हम थ्री रख लेते हैं। और like fractions को जब हम ऐड करते हैं तो डिनोमिनेटर जो है वो हमेशा जो है उस जो एडेड वैल्यू होती है, ठीक है, जो ऐड करके जो वैल्यू आती है, सॉल्व करके जो प्रॉब्लम को वैल्यू आती है उसका डिनोमिनेटर भी सेम होता है, यानी कि जो like fractions का डिनोमिनेटर होगा वही हमारे सॉल्यूशन का भी डिनोमिनेटर होगा, ठीक है। तो इस तरह से हम इसका यहाँ पे डिनोमिनेटर थ्री रख ले थ्री रख लेते हैं। और थ्री और जो ऊपर वाले जो नंबर्स होते हैं यानी कि न्यूमरेटर्स जो होते हैं उनको एज it is, यानी कि थ्री वन ज़ा थ्री एंड थ्री वन ज़ा थ्री, तो वन से ही मल्टीप्लाई करेंगे तो सेम नंबर आएगा, वन वन ज़ा वन और सेवन वन ज़ा सेवन, राइट। तो यहाँ पे हम सेम नंबर यहाँ पे जब लिखते हैं तो one plus seven is equal to eight upon three. तो इस तरह से जो है हम like fractions को जो है उनका Addition जो है करते हैं। अब आते हैं हम क्वेश्चन नंबर टू पे, ठीक है। अब क्वेश्चन नंबर टू पे हमें ये यहाँ पे like fractions दो जो दिए हुए हैं वो है, सपोज कीजिए वो इस तरह का है कुछ, ठीक है। तो अब सिंपली जैसा हमने ऊपर जो है फर्स्ट प्रॉब्लम में किया था, फर्स्ट एग्जांपल में हमने सॉल्व किया था, देखिए लाइक फ्रैक्शन है, तीनों सेम है जो डिनोमिनेटर्स हैं, तो यहाँ पे मैंने बताया था कि जो सॉल्यूशन होता है उसका डिनोमिनेटर भी सेम होगा। तो यहाँ पे अब वन जो है इलेवन का टेबल हमने वन बार पढ़ा, ठीक है, और उसके बाद सबको वन से मल्टीप्लाई करा तो हमारी सेम जो वैल्यूज़ हैं वो यहाँ पर आ जाएंगी और हमें जो सॉल्यूशन यहाँ पे मिलेगा वो मिलेगा twenty five upon eleven, right. तो इस तरह से जो है हम एडिशन करते हैं दो like fractions का, ठीक है। like fractions वो fractions होते हैं जिनके डिनोमिनेटर्स सेम होते हैं, ठीक है। तो चलिए नेक्स्ट हम देख लेते हैं Subtraction हम किस तरह से like fractions का करते हैं। तो दोस्तों अब हम बात करते हैं subtraction subtraction of the like fractions, ठीक है। अभी हमें यहाँ पे मान लीजिए ये like fractions दिए हुए हैं और बीच में एक Subtraction का निशान है, उसके बाद हमें ये वाला जो है फ्रैक्शन दिया हुआ है। तो अभी हमें एट अपॉन इलेवन में से थ्री अपॉन इलेवन को माइनस करना है, राइट। तो अब हम क्या करेंगे, बिल्कुल सेम एडिशन वाला ही प्रोसेस यहाँ पे चलेगा और इसको मैं जो है फर्स्ट वैल्यू रख लेता हूँ यहाँ पे, मतलब फर्स्ट प्रॉब्लम है हमारी ये एग्जाम्पल। तो अब यहाँ पे सेम है, बस जो साइन होगा वो बीच में माइनस का आ जाएगा, अगर ये प्लस का होता तो यहाँ पे प्लस का आ जाता, ठीक है। तो अब यहाँ पे हम सिंपली वही प्रोसेस है कि वन को हम इलेवन का एक बार टेबल पढ़ेंगे तो इलेवन आ जाएगा, उसी तरह वन से मल्टीप्लाई कर दिया इनके न्यूमरेटर्स को तो सेम वैल्यू आ गई यहाँ पे, ठीक है। अब एट में से हम थ्री माइनस करेंगे तो यहाँ पे फाइव आएगा अपॉन इलेवन, ठीक है। तो इस तरह से फाइव अपॉन इलेवन हमारी इसका सॉल्यूशन जो है वो आ जाता है, ठीक है। अब हम यहाँ पे सेकंड नंबर का एग्जाम्पल देखते हैं। अब यहाँ पे हम जो है कुछ और वैल्यू को यहाँ पे लाइक फ्रैक्शन, जो like fractions है उनकी बढ़ाएंगे और उसके बाद देखेंगे कि हमें क्या रिजल्ट जो है वो मिलता है, राइट। तो अब हम यहाँ पे इन ये देखिए आप यहाँ पे जितने भी हैं, एक यहाँ दो यहाँ पे जो है वो पॉजिटिव जो Fractions हैं और एक नेगेटिव Fractions है, यानी कि जो न्यूमरेटर है वो माइनस का है एक नंबर का, ठीक है। तो सबसे पहले मैंने एक जो वीडियो है उसमें Integers को आपको ऐड करना, ऐड एडिशन और Subtraction Integers का बता रखा है किस तरह से आ, कर सकते हैं आप, तो वीडियो सेक्शन में आप उस वीडियो को देख सकते हैं, रिसेंटली मैंने अपलोड किया है चैनल पे वो, ठीक है। तो अभी यहाँ पे हम देखेंगे कि तीनों जो ये like fractions हैं, ठीक है, तो इनका जो एलसीएम आएगा वो 11 ही आएगा। तो 11 इनका तीनों का ही जो डिनोमिनेटर है तो तीनों का जो एलसीएम आएगा वो 11 आएगा। अब उसी तरह से हम सेम यहाँ पे वैल्यूज़ को रखेंगे, तो यहाँ पे पहला जो न्यूमरेटर है उसको वन से अगर मल्टीप्लाई हम करेंगे तो सेवन ही आएगा, उसके बाद वन आएगा, ठीक है, ये वाला। उसके बाद यहाँ पे माइनस है, माइनस होगा तो यहाँ पे माइनस का फाइव आ जाएगा, ठीक है। तो इसके बाद अब जो है जब हम इसको सॉल्व करते हैं सेवन प्लस वन कितना होता है, एट होता है। उसके बाद माइनस का फाइव हो गया है यहाँ पे, और उसके बाद इलेवन, और जब हम इसको पूरा सॉल्व करेंगे तो ये आएगा, अगर हम आठ में से फाइव माइनस करें तो आएगा हमारा थ्री अपॉन यहाँ पे आ गया इलेवन, ठीक है। तो इसका न्यूमरेटर आ गया थ्री और डिनोमिनेटर आ गया इलेवन। तो जब हम इन तीनों को सॉल्व करते हैं तो यहाँ पे हमें थ्री अपॉन इलेवन मिलता है। तो दोस्तों इस तरह से आप जो है वो like fractions को बहुत ही ईजिली जो है उनका Addition और Subtraction कर सकते हैं। I hope कि आपको ये टॉपिक पूरा समझ में आ गया होगा और आपको आप जो है इससे रिलेटेड, इस टॉपिक से रिलेटेड जो भी आपकी प्रॉब्लम्स होगी आप उनको सभी को ईजिली सॉल्व कर सकते हैं। और अगर आपको अभी भी कुछ डिस्कस करना है या आपका कोई सवाल है तो प्लीज़ मुझे कमेंट कर, कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बता सकते हैं आप, ठीक है। Thanks for watching, please subscribe our channel. तो दोस्तों ये वीडियो आपको कैसा लगा प्लीज़ कमेंट करना ना भूलें, और अगर ये वीडियो आपको पसंद आया तो प्लीज़ इसे लाइक और शेयर ज़रूर करें, और अगर हमारे चैनल पर नए आए हैं तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब करिए और साथ ही साथ bell icon को भी प्रेस कर दीजिए ताकि हमारे आने वाले वीडियोस का नोटिफिकेशन आपको मिल सके और आप उनका लाभ उठा सकें। फ्री स्टडी मटेरियल के लिए आप हमारी website Entranciology.com पर भी विजिट कर सकते हैं। आप हमसे हमारे सोशल मीडिया पेजेस के थ्रू भी जुड़ सकते हैं जिनका एड्रेस जो है वो स्क्रीन पर दिया हुआ है। तो दोस्तों मिलते हैं बहुत जल्दी एक और नई वीडियो में एक और अच्छे से टॉपिक के साथ। तब तक के लिए स्टडी करते रहिए Entranciology के साथ। मैं हूँ Rajesh Bhargava, नमस्कार।